हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. कई महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में, तो शुरू करते हैं। और हाँ, जनवरी से लेकर अगस्त तक का मैराथन वीडियो अवेलेबल है, नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, वहाँ पर लिंक अवेलेबल है। और हाँ, पीडीएफ भी मिलता है इसका। तो शुरू करते हैं और महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। पहला, मालाबार नेवल एक्सरसाइज यानी मालाबार नौसैन्य युद्धाभ्यास किस देश में आयोजित हुआ जिसकी जासूसी के लिए चीन ने 300 सैटेलाइट तैनात कर दिए? आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, 300 से ज़्यादा सैटेलाइट तैनात कर देते थे जासूसी के लिए कि क्या हो रहा है, क्या-क्या खुफिया जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं इन सब चीज़ों के लिए। ठीक है, तो इस बारे में और डिटेल बताते हैं। पहले बताऊं कि कब से कब तक ये आयोजन हुआ, तो 11 से 21 अगस्त तक ये आयोजन हुआ है और इसमें क्वाड देश यानी भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, इन सब की नौसेना और आत्मरक्षा बल, उन सब ने पार्टिसिपेट किया। ये एक्सरसाइज दो फेज़ में हुआ। पहला फेज़ था हार्बर फेज़, जिसमें जो नौसैनिक सैनिक जो हैं वो एक दूसरे के जहाज़ पर गए, वहाँ पर ट्रेनिंग ली, एक दूसरे के बारे में जाना। और दूसरा था सी फेज़, यानी दुश्मन के जो जहाज़ हैं और जो पनडुब्बी हैं उसको कैसे नष्ट कर सकते हैं, टारगेट को कैसे ध्वस्त कर सकते हैं, इन सब के बारे में जाना गया। ठीक है, इंडिया की ओर से वहाँ पर जहाज़ भेजे गए थे आईएनएस कोलकाता और आईएनएस सह्याद्री। ठीक है, तो चीन ने क्या किया, जासूसी पूरी करने की कोशिश की। चीन ने क्या किया, एक बार मैप के थ्रू दिखाते हैं। प्यारा भारत है ये वाला, और ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर है, ये वाला है ऑस्ट्रेलिया, ये इस तरफ है सिडनी। ठीक है, तो यहीं पर ये एक्सरसाइज चल रहा था और चीन ने क्या किया, इसी क्षेत्र में जो सैटेलाइट थे, करीब 300 से ज़्यादा सैटेलाइट उसने, चीन ने अपने अंतरिक्ष में जो पृथ्वी की कक्षा है वहाँ पर तैनात कर दिए और राउंड पर राउंड लगा रहे थे वो। ठीक है, 300 सैटेलाइट 3000 फ्लाइट्स के जरिए, 3000 फ्लाइट्स मतलब वो लगातार चक्कर काटते रहते हैं। तो उसने सर्वे किया और इस दौरान क्या हुआ, उसको चारों जो नौसेना है उनके टीम ने उन सैटेलाइट को चकमा भी दे दिया। ऑस्ट्रेलिया का जो डिफेंस डिपार्टमेंट है उसने बहुत बारीकी से नज़र रखी हुई थी और जिस वक्त सैटेलाइट आया उस वक्त बचने के तमाम जो उपाय हो सकते थे वो सब किए गए। ठीक है, भारत ने भी नज़र रखा हुआ था। तो एक महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन था, इसलिए मैंने आपको बताया। और हाँ, एक क्वेश्चन आपसे, इंडियन नेवी के चीफ कौन है, जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। देखते हैं कितने लोगों को अभी याद है, तुरंत बताइए।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट पर अगस्त 2023 में कितना प्रतिशत ड्यूटी यानी निर्यात शुल्क, एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दिया? आंसर होगा 40%। ठीक है, क्या है? 40%। न्यूज़ भी देख रहे हैं। तो टमाटर के बाद अब प्याज के कीमतें बढ़ रही हैं और इसने चिंता बढ़ाई है जनता की भी और सरकार की भी। पिछले साल के मुकाबले प्याज 14 गुना तक महंगा हो चुका है, ऐसा अखबारों का ये कहना है। तो देश में प्याज की कीमतों को काबू करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्सपोर्ट पर 40% ड्यूटी लगा दिया है। अभी तक क्या होता था कि प्याज के एक्सपोर्ट पर कोई टैक्स नहीं लगता था, तो सरकार ने इस कदम के ज़रिए प्याज की अवेलेबिलिटी उसको बनाए रखने की कोशिश की है और कीमतें भी नियंत्रित रहेंगी, ऐसी संभावना जताई जा रही है इस कोशिश से। तो वित्त मंत्रालय ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है कि प्याज पर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है वो तत्काल प्रभाव से लागू कर दी है, जो कि 31 दिसंबर तक इस साल ये लागू रहेगा। क्या असर होगा इसका? तो एक तो ये होगा, मतलब ड्यूटी का मतलब क्या, 40%। देखिए, जो भी प्याज अगर कोई विक्रेता विदेश में भेजता है, बेचता है, तो टोटल जो उसका प्राइस होगा उसका 40% टैक्स चुकाना होगा पहले यहाँ पर। ठीक है, तो इससे क्या होगा, विदेश में जो प्याज यहाँ से सस्ता जा रहा था वो महंगा हो गया, तो एक्सपोर्ट ड्यूटी इसलिए बढ़ाया गया। तो व्यापारी जो हैं वो यहाँ के वो बाहर नहीं भेजेंगे, क्योंकि उनको जिस मार्केट में भेज रहे हैं मार्केट में वहाँ से महंगा ये प्याज हो जाएगा, तो इसलिए हतोत्साहित करने की ये कोशिश की गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। देश का पहला three D printed post office कहाँ पर स्थित है? आंसर होगा बेंगलुरु। बेंगलुरु में है और ये देख रहे हैं आप, निर्माण हो गया था लेकिन उसका उद्घाटन अब किया गया। ये देखिए, इस तरीके से ये निर्माण हुआ था थ्री डी प्रिंटर के जरिए। ओके, और उसके बाद फिर इसका उद्घाटन किसने किया? यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने इसका उद्घाटन किया है। कब? 18 अगस्त को बेंगलुरु में। ठीक है, तो थ्री डी प्रिंटेड ये पोस्ट ऑफिस है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस बिल्डिंग का जो निर्माण है किस कंपनी ने किया? तो लार्सन एंड टुब्रो यानी एल एन टी, तो उसने ये किया है three D concrete printing technology से। लगभग 1000 स्क्वायर फीट में ये बनाया गया है और 45 डेज में इसको तैयार कर दिया गया है। ठीक है, थ्री डी प्रिंटेड का मतलब क्या हुआ? कंप्यूटर से three D three dimensional design पर काम करता है ये, और जैसे प्रिंटर में इंक जाता है ना, वैसे ही इसमें जो निर्माण हो रहा है उसमें कंक्रीट का मसाला डाला जा रहा है और पूरा एक शेप बनाया जा रहा है लगातार, ऊपर से फिर छत भी डाल दिया गया। तो इस तरह से थ्री डी प्रिंटर के जरिए बिल्डिंग भी बन जाती है। तो अश्विनी वैष्णव ने इसका उद्घाटन किया है। अश्विनी वैष्णव के पास कई सारे मंत्रालय हैं। क्या क्या मंत्रालय? Railway, electronics and information technology और कम्युनिकेशन।
अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, किस राज्य सरकार ने अगस्त 2023 में जबरदस्त बारिश और भूस्खलन की वजह से स्टेट डिजास्टर यानी राज्य आपदा घोषित कर दिया? आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश ने यह कदम उठाया है। देख रहे हैं आप मैप में कहाँ पर हिमाचल प्रदेश। देखिए अभी जो मानसून का सीजन है 2023 का, उसमें 55 दिनों में अभी तक के 113 बार लैंडस्लाइड हुआ है। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। बारिश और लैंडस्लाइड की वजह से 330 लोगों की मौत हो चुकी है। हिमाचल प्रदेश में इस सीजन की बारिश के चलते 10,000 करोड़ से ज़्यादा का नुकसान हो चुका है। वहाँ के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, तो उन्होंने ही 18 अगस्त को स्टेट डिजास्टर घोषित कर दिया। तो इससे क्या फ़ायदा होगा स्टेट डिजास्टर घोषित करने से? इससे सरकार जो है ना ज़्यादा फोकस कर पाएगी उन जो तबाह हुआ है इंफ्रास्ट्रक्चर और लोग जो तबाह हुए हैं उनके पुनरुत्थान में, ठीक है, और एक्स्ट्रा फंड भी उनको मिल सकेगा गवर्नमेंट से भी, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी वो कह सकेंगे कि हमें फंड और दिया जाए, ठीक है। तो लैंडस्लाइड की वजह से बहुत बुरा हाल है वहाँ पर हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पर सवाल होगा कि आखिर क्यों इतना डिजास्टर हुआ है वहाँ पर बारिश की वजह से? देखिए एक तो बारिश तो हुई है, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई। दूसरी बात है अवैज्ञानिक तौर पर वहाँ पर निर्माण, जल विद्युत परियोजनाओं की बाढ़ सी है वहाँ पर, और इसकी वजह से क्या हुआ, पहाड़ों को सीधा काटा गया। द हिंदू ने इस पर स्पेशल एक आर्टिकल भी प्रकाशित किया है, Himachal floods a man made disaster. इसमें यह कहा गया है कि जो जल विद्युत परियोजना है उन सब के लिए चट्टान की नींव भी काट दी गई। तो उससे क्या हुआ, जब बाढ़ आई, बारिश हुई, तो पूरा का पूरा पहाड़ जो है ना कई जगहों पर वो धंस गया और वो उसमें लैंडस्लाइड हो गया। और ये जो कंस्ट्रक्शन हुआ जल विद्युत परियोजनाओं की का, उसकी वजह से जो पहाड़ी नदियां हैं उनका रास्ता जाम हो गया, बदल गया, पानी रुक रुक कर ढलान से गिरने लगा। तो इसकी वजह से पूरा पहाड़ ही कई जगह पर वो बैठ रहा है और लैंडस्लाइड हो रहा है पूरा पूरा, ठीक है। कई जगह रास्ते बंद हो गए हैं हो गए हैं। वर्तमान में अगर बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में तो 168 जल विद्युत परियोजनाएं हैं वहाँ पर, जो कि 10,848 मेगावाट बिजली पैदा करते हैं। और भविष्य को देखते हुए यह अनुमान लगाया जा रहा है कि 2030 तक लगभग दोगुना 22,640 मेगावाट ऊर्जा का दहन मतलब दोहन वहाँ पर होगा, मतलब उतनी इतनी बिजली बनाई जाएगी। और इसके लिए 1088 जल विद्युत परियोजनाएं चालू हो जाएंगी, उस पर काम जो है ना प्रोग्रेस है, चल रहा है।
तो इतनी ज़्यादा जो जल विद्युत परियोजनाएं उन सबको स्थापित किया जा रहा है, उसकी वजह से वहाँ जो पहाड़ हैं उनमें संकट हुआ है, क्योंकि वो पहाड़ जो हैं वो सब कच्चे पहाड़ हैं, ठीक है, मिट्टी के पहाड़ हैं ज़्यादातर, चट्टाने हैं लेकिन कम हैं। तो इसकी वजह से जब बारिश हुई और जब स्थिति उनकी पहाड़ को काट दिया गया कई जगहों पर, तो वो ढहने की स्थिति वहाँ पर है। इस तरीके से घर के घर, लोग के लोग मारे जा रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश की बात करें हम, मुख्यमंत्री कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ल। राजधानी है शिमला। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले बताऊं कि जो भी मैं बोल रहा हूँ ना वो सब पीडीएफ अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड भी कर सकते हैं फ्री में। और अगर आप current affairs की खासतौर पर एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, तमाम एग्जामिनेशन में current affairs तो आता ही है और बहुत इंपॉर्टेंट होता जा रहा है current affairs, तो उस तैयारी के लिए आप एक मेंबरशिप प्लान भी ले सकते हैं। बहुत मामूली सी रकम है, डिस्काउंट भी चल रहा है। तो इसके ज़रिए अगले एक साल तक यानी ये 365 दिनों तक आपको current affairs के पीडीएफ मिलेंगे, weekly, monthly, quarterly, yearly और पिछले साल के भी, अब तक के भी आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और वो भी कई तरीके के, one liner, MCQ, MCQ with notes, उसमें वीडियो के लिंक भी होते हैं ताकि अगर किसी चीज़ को आप विजुअली समझना चाहते हैं तो उसको क्लिक करें और ओपन हो जाता है। और इसी मेंबरशिप के साथ फ्री में इतने तरह के एग्जामिनेशन के test series भी अवेलेबल हैं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, तमाम एग्जामिनेशन के test series हैं। तो आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। आरबीआई ने बैंकों में लावारिस जमा यानी अनक्लेम्ड डिपॉजिट रकम को ट्रैक करने के लिए आ, या ट्रैक करने में मदद पाने के लिए किस वेब पोर्टल को शुरू किया है? आंसर होगा उद्गम। ठीक है, क्या नाम है? उद्गम। तो उद्गम का फुल फॉर्म क्या होगा? Unclaimed deposit gateway to access information, ये है। तो इस पोर्टल को आरबीआई ने लॉन्च किया है और रिजर्व बैंक सूचना प्रौद्योगिकी प्राइवेट लिमिटेड उसके द्वारा ये डेवलप किया गया है। तो यूजर को क्या करना है, फिलहाल इस पोर्टल पर जो उपलब्ध सात बैंक हैं वहाँ पर अपनी अपनी लावारिस जमा राशि के डिटेल वो प्राप्त कर सकते हैं। मतलब आप जा सकते हैं वहाँ और जो सात बैंक हैं कौन कौन से, SBI, PNB, central bank, DBS bank, South Indian bank, Dhanlaxmi bank और सिटी बैंक। तो इन सब बैंकों में जो लावारिस जो पड़े हुए हैं, रकम पड़े हुए हैं, तो उसमें नाम भी होगा कि किन के नाम पे है, तो उसको क्लेम किया जा सकता है। ठीक है, तो इसके लिए ये किया गया। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अगस्त 2023 में युद्धपोत विंध्यगिरी का जलावतरण किया। जलावतरण का मतलब क्या होता है? पानी में उतारना उस जहाज को। तो ये किस प्रोजेक्ट के तहत बना हुआ है? आंसर होगा प्रोजेक्ट 17A। ठीक है, क्या है? प्रोजेक्ट 17A। और ए का फुल फॉर्म क्या होगा? अल्फा। अगर आपको कहीं ये लिखा हुआ मिले प्रोजेक्ट 17 अल्फा तो वो भी सही है, और प्रोजेक्ट 17A लिखा हो तो दोनों सही है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये 17 अगस्त को कोलकाता में हुगली नदी पर, उसमें हुगली नदी में युद्धपोत विंध्यगिरी का जलावतरण किया। ये है युद्धपोत, ये वॉरशिप। ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट 17A के तहत बना हुआ छठा युद्धपोत है। और कंस्ट्रक्शन किसने किया है, इसका निर्माण किसने किया है? तो है Garden Reach Ship Builders Engineers Limited, उसने किया है कोलकाता में। तो क्या है प्रोजेक्ट 17A, ये भी समझ लेते हैं। इसको कहेंगे डिटेल में प्रोजेक्ट 17 अल्फा, तो या फिर कहेंगे P17A। तो इसको ना 2019 में इसका काम शुरू हुआ था, लॉन्च किया गया था इस प्रोजेक्ट को। और स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट है। स्टेल्थ का मतलब क्या हुआ कि रडार से बच निकलने वाला, ऐसा डिज़ाइन किया हुआ इसका कि ये रडार से बच सकता है, रडार इसको पकड़ना रडार के लिए मुश्किल होगा। ठीक है, तो इसका निर्माण जो मुख्य तौर पर दो कंपनियों को दिया गया काम, एक तो मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स और दूसरा है Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा। ठीक है, इन दोनों को दिया गया था। और इस प्रोजेक्ट के तहत पहली बार 2019 में एक शिप लॉन्च किया गया था, उसका नाम था नीलगिरी। तो उसमें जो छः जो अभी तक निर्माण हुए हैं, तो ये प्रोजेक्ट 17A के तहत जो वॉरशिप है उन सब का, तो उनके नाम क्या क्या है? पहला था नीलगिरी, दूसरा हिमगिरी, तीसरा उदयगिरी, चौथा दूनागिरी, पांचवा तारागिरी और छठा युद्धपोत है विंध्यगिरी। तो ये भी नाम आप ये देख लिए। ठीक है, तो इसके तहत छः टोटल युद्धपोत अब तक बन चुके हैं। अच्छा, एक और बात बताऊं, ये जो क्वेश्चन में था जलावतरण, इसका मतलब ये हुआ कि जल में उतारा गया है, अभी हुगली नदी में उतारा गया और हुगली नदी से वो बंगाल की खाड़ी में पहुंच जाएगा। ठीक है, ये जहाज, और फिर वहाँ पर ट्रायल होंगे तकरीबन छः महीने से एक साल तक, इंडियन नेवी उसको देखेगी, उसके बाद फिर इसको इंडियन नेवी अपने बेड़े में शामिल करेगी। ठीक है, अभी टेस्टिंग के लिए जलावतरण किया गया, उतारा गया है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। डोप टेस्ट में डोप टेस्ट में फेल होने पर धावक दुती चंद पर कितने वक्त का प्रतिबंध लगाया गया है? आंसर होगा चार वर्ष, फोर ईयर का उन पर बैन लगाया गया है। दुती चंद भारत की सबसे तेज महिला एथलीट हैं और नेशनल हंड्रेड मीटर रिकॉर्ड धारक हैं वो, उनको जाना जाता है। और डोप टेस्ट में विफल होने के बाद से उनको चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है और वो एक बड़ा झटका के रूप में माना जा रहा है। उनके शरीर में एंड्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर वो पाया गया और उसी के बाद राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी यानी NADA, national doping anti doping agency, तो उसने यानी नाडा ने तीन जनवरी 2023 से ये प्रतिबंध लागू कर दिया है। ठीक है, मतलब 2023 से ही लागू कर दिया गया। अब दुती चंद का क्या कहना है? उनका ये कहना है कि अब वो इसको चैलेंज करेंगे नाडा के सामने। और उन्हें 2021 में कैंसर का पता चला था, लेवल वन कैंसर का, और इसके बाद डॉक्टर के सुझाव पर उन्होंने दवा ली थी और उस दवा में ये जो रिसेप्टर है वो था, तो अपने इलाज की वजह से वो जो है डोप टेस्ट में फंस गई और उसकी वजह से उनको चार साल का प्रतिबंध जो है ना वो लग गया है। तो उन्होंने कहा है कि इसको हम चुनौती देंगे और इस बिना पर कि हमारा इलाज चल रहा है और कैंसर के इलाज में ये बहुत ही ज़रूरी है। 2021 में इनको कैंसर डिटेक्ट हुआ था, लेकिन उसके बावजूद, दर्द के बावजूद इन्होंने अपनी दौड़ चालू रखी और रिकॉर्ड बनाया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय एथलेटिक्स फेडरेशन यानी एएफआई के अध्यक्ष का नाम बताएं जिन्हें विश्व एथलेटिक्स कार्यकारी बोर्ड में चुना गया है। आंसर होगा आदिल सुमरीवाला। ठीक है, नाम क्या है? आदिल सुमरीवाला। देखिए अगस्त में बुदापेस्ट यानी हंगरी में विश्व एथलेटिक्स का चुनाव हुआ, उसी में इनको चुना गया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश की टीम ने फीफा महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप 2023 जीत लिया है? आंसर होगा स्पेन। स्पेन ने जीता है और 20 अगस्त को ये जीत हासिल की है, इंग्लैंड को हराकर एक शून्य से हराया इंग्लैंड को। और कहाँ पर फाइनल हुआ था 20 अगस्त को? तो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी ओलंपिक स्टेडियम में। स्पेन की कप्तान है ओल्गा कार्मोना, तो उन्होंने खेल के उनतीसवें मिनट में गोल किया। ठीक है, और पहली बार स्पेन की महिला टीम ने वर्ल्ड कप जीता है, वर्ल्ड चैंपियन बनी। ओके, स्पेन इतना वर्ल्ड कप जीता उसके बारे में जान लें। स्पेन की राजधानी है मैड्रिड, सम्राट है वहाँ के फिलिप सिक्स, प्राइम मिनिस्टर हैं Pedro Sanchez. Okay, Pedro Sanchez, मुद्रा यूरो है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फोटोग्राफी डे, आंसर होगा नाइनटीन्थ अगस्त, उन्नीस अगस्त को। और 2023 की थीम क्या है? लैंडस्केप्स यानी प्राकृतिक दृश्य, ये है थीम।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व मच्छर दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड मॉस्किटो डे। आंसर होगा 20 अगस्त को। मुख्य मकसद ये है कि जो मच्छरों के काटने से जो बीमारियां होती हैं उसके प्रति कैसे बचें, उसके बारे में जागरूकता फैलाएं और मच्छरों की आबादी कैसे कम की जाए, ठीक है, इन सब के लिए। लेकिन जो नाम है उससे लगता है मच्छरों के लिए ये दिवस है, एक्चुअल में मच्छरों पर कंट्रोल करने के लिए ये दिवस। अगला क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाया जाता है? National renewable energy day. Answer होगा 20 अगस्त को, ठीक है। तो अक्षय ऊर्जा दिवस 2004 में केंद्र सरकार ने इस दिवस को घोषित किया था। उद्देश्य यही कि रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसके डेवलपमेंट में किस तरीके से आम लोग भी इससे जुड़ें और उसको अपनाएं, इसके लिए है ये। ओके, रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ जैसे सौर ऊर्जा हुआ, ये सब। अगला क्वेश्चन लेते हैं, सद्भावना दिवस भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की जयंती के रूप में 20 अगस्त को मनाया जाता है हर साल? आंसर होगा राजीव गांधी, ठीक है। इसी दिन 20 अगस्त 1944 को राजीव गांधी का जन्म हुआ था, पूर्व प्रधानमंत्री। तो उनको श्रद्धांजलि देने या सद्भावना के रूप में, तो उन्होंने जो सद्भावना का जो भाव विस्तार दिया था उसी के लिए ये दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 21 अगस्त को। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को घोषित किया हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के क्रिकेटर वहाब रियाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है? आंसर होगा पाकिस्तान, ठीक है। वहाब जो है वो 2008 में उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था। अगस्त 2023 में उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के क्रिकेटर वानिंदु हसरंगा ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है? आंसर होगा श्रीलंका। श्रीलंका के ऑलराउंडर हैं तो उन्होंने संन्यास लेने का घो-, की घोषणा कर दी है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs. कुछ और क्वेश्चन हैं उसको मैं कल के current affairs में शामिल करूंगा। ओके, पसंद आया हो तो लाइक बटन दबाइएगा। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे अपील है ज़रूर करें और सपोर्ट करें। और हाँ, अब बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिलेगा। अब मिलते हैं कल, बाय।